फ्रेंड्स पूजा के वर्ड टूर ब्लॉक में आप सभी का स्वागत है आई होब कि आप सब ठीक होंगे और पूजा पार्थ में मस्त होंगे तो चले आपको हम एक ऐसे पवित अस्थल से मिलाते हैं जो की कैलिफोर्निया के लॉस एंजलेस में बना हुआ है ये है स्वामी नरायन टेंपल और स्वामी नरायन टेंपल के बारे में आप लोगों ने सुना होगा क्योंकि इसके हजारों मंदिर बन चुके हैं पूरे वर्ल में और दिल्ली का जो अक्छरधन टेंपल है इनही का टेंपल है बहुत ही फेमस टेंपल है बड़ा ही सुन्दर है वैसे ही य तो मंदिर भी सुन्दर और आसपास की एरिया बहुती सुन्दर और मंदिर तो बड़ा ही सुन्दर इतना सुन्दर मंदिर था और जो बाहर मंदिर में इन्हों ने बनाया हुआ है कि पुरा मूर्तियां बनाई हुई है खासकर इस मंदिर में राधा कृष्ण की मूर्ति है औ अजलब उसमें फोटो नहीं ले सकते थे और वो पूरा सफेज संग मरमर से बना हुआ है और उसमें बैठ जाओ तो लगता है कि कुछ देर तक अब निकलने का मन नहीं है एक अजीब सी शान्ती मिलती है बहुत ही सुन्दर देख लिजे आप यह बाहर का दृष्ष्ट है देखिए जैसा कि मैंने बोला कि मंदिर के बाहर उन्होंने बहुत सारी मूर्तियां बनाई हैं तो यह वही मूर्ति की बात मैं कह रही थी कि अलग-अलग देवताओं की मूर्तियां बनाई हैं उन्होंने उसमें सबका नाम भी लिखा हुआ है जैसे धश्यवा हैं गनेश है यह सारा बना हुआ है इतनी भारीकी से काम किया गया है इसको देख करके मतलब ऐसी फिलिंग आ रही थी क्योंकि अपने भारत में तो सुन्दर सुन्दर मंदिर बनाई ही जाते हैं वहाँ पे इतने अच्छे-च्छे कलाकार हैं और वही सारे लोग यहाँ पे भी बनाने लग हैं वह देख करके थोड़ा सर्प्राइजिंग लग रहा था कि इतना सुन्दर मंदिर बनाया है इनोंने तो अभी हम कैलिफोर्निया विजिट करके आये तो हमारा पहला जो था कि हमें पहले कहां जाना है तो हमको सौमी नरायन मंदिर जाना था क्योंकि इतना बड़ा मंद है लेकिन ऐसा मतलब जगा नहीं मिलती है इस तरह बनाने की लेकिन यह क्या मंदिर बना हुआ था तो हमको यहां पे जाना ही जाना था इसलिए हम जिस दिन पहुंचे तो सबसे पहले हम सौमी नरायन टेंपल गए थे और यह वाला दृश हमने जब हम मंदिर से उतर रहे थ और उधर बगल से हाइवे गया हुआ है और इस मंदिर में देखिए यह बैठने की जगा है और यहां पे जूते चपल अपना निकाल के जाओ और फिर बाहर निकलो तो इनका प्रशाद का होता है कि प्रशाद समझ लो या अपना कुछ खाने पिने का जो भी मन करे लो कामर्सलाइज्ट भी कर दिया है कि इसमें चीजे खरीदो और खावबट टेस्टी बहुत ज़्यादा था और रेट भी ठीक ठाक था यह मंदिर गुजराट से स्टार्ट हुआ था इसलिए इनके जो खाने वाली चीजे उसमें गुजराती स्वाधा आता है और हमने भी यह देखिये कैसे लड़ू खा रहे हैं बहुत ही यमी लड़ू था हमने भी समोसे लड़ू खांडवी क्योंकि गुजराट में कोकला यह सब चलता है वो सब भी वहां पे था आई होब कि स्वामी नरायन मंदिर आप सभी को बहुत अच्छा लगा होगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक सेर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई बाई